Hello everyone, welcome to zaika mazedaar. तो आज हमने बनाया है बहुत ही मज़ेदार सा चिकन वाइट कोरमा, बिल्कुल जैसे शादियों में और दावतों में बनता है ना, बिल्कुल वही टेस्ट का बना है। तो चलें बनाते हैं इस ये यमी सा चिकन वाइट कोरमा, लेकिन मेरे स्टाइल में। लेकिन उससे पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँचें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो एक पैन ले लेते हैं और उसमें मैं डाल रही हूँ एक कप तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तो उसमें हम ये डालेंगे होल स्पाइसेस। यहाँ ले लिया है मैंने ज़ीरा, हरी इलायची, बड़ी इलायची, Badiyaan ka phool है, दो तेज़पात हैं, Kali mirch, Laung और ये Darchini है। इन सब चीज़ों को हम तेल में डाल देंगे जब तेल मीडियम गर्म हो जाएगा और इसको थर्टी सेकेंड्स के लिए रोस्ट कर लेते हैं। और जब इसमें अच्छी सी खुशबू आ जाएगी तो यहाँ पे मैंने प्याज ली है, दो लार्ज प्याज थी, उसको मैंने बारीक पेस्ट बना लिया था और इसको भी हमें भूनना है, लेकिन इसको हमें गोल्डन नहीं करना है बिल्कुल भी, क्योंकि whitekorma है तो गोल्डन बिल्कुल नहीं करना है। बस इसको थर्टी सेकेंड्स के लिए सौते करेंगे। साथ में डाल देंगे Lassan adrak का paste एक टेबलस्पून भर के और इसको भी हल्का सा थर्टी सेकेंड्स के लिए फ्राई कर लेते हैं। इसके बाद यह मैंने एक किलो मुर्गा लिया है, चिकन है ये, इसको अच्छे से वॉश करके ड्रेन कर लिया इसका सारा पानी और इसको अब हम भूनेंगे और चिकन का कलर चेंज होने तक इसको ऐसे ही फ्राई करेंगे। और जब कलर चेंज हो जाएगा तो इसमें मैंने डाल दिया है एक चम्मच नमक, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम बढ़ती कर लीजिएगा। चिकन जब थोड़ा भुन जाएगा तो इसमें डाल देंगे सफ़ेद मिर्च का पाउडर है, क्योंकि ये वाइट चिकन कोरमा है तो लाल मिर्च नहीं डलेगी इसमें। इसको भी थोड़ा सा भून लेते हैं। अब इसमें जाएगा एक कप दही। रूम टेम्परेचर दही लेना है, ठंडा बिल्कुल भी ना हो दही, वरना वो ग्रेवी में डलते ही फटने लगेगा। तो इसको अच्छे से विस्क कर लिया है और रूम टेम्परेचर दही को हम चिकन में मिला देंगे और इस टाइम पे फ्लेम बिल्कुल स्लो पे होनी चाहिए। इसको ढक के पाँच मिनट के लिए कुक कर लेते हैं। तो जब तक चिकन कुक हो रहा है तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ Jaiphal और Javitri. इसका मैं इसको क्रश करके बारीक पाउडर बना लूँगी, इससे खुशबू बहुत बढ़ जाएगी कोरमे की। और साथ में मैंने यहाँ ली है बादाम और काजू, इसको भी मैं थोड़ा सा दूध डाल के इसका एक बारीक पेस्ट बना लूँगी। तो दस मिनट हो गए हैं, चिकन को भी चेक कर लेते हैं। बहुत ही मज़े की खुशबू निकली है इसमें से। तो इसको थोड़ा सा चला लेते हैं ताकि नीचे से लगे नहीं। और जो Jaiphal Javitri का मैंने पाउडर बनाया था वो भी इसमें शामिल कर देंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये पाउडर बहुत थोड़ा सा डलता है लेकिन बहुत मज़े का हो जाता है इससे फ्लेवर जो है। और ये काजू और बादाम का पेस्ट जिसका मैंने दूध डाल के इसका बारीक पेस्ट बना लिया था, इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा नमक मुझे कम लगा है तो मैंने यहाँ आधा चम्मच बढ़ा दिया है। और थोड़ा सा पानी डालूंगी मैं अब। तो जिस ब्लेंडर में हमने काजू बादाम पीसा था उसे ही मैंने आधा कप पानी डाल के और वो पानी इसमें शामिल कर दिया है। इसको अच्छे से कुक करेंगे और हम इसको ढक देंगे और इसको पाँच मिनट के लिए कुक करेंगे।
तो चलें, अब पाँच मिनट हो गए हैं, चिकन भी चेक कर लेते हैं। इसको अच्छे से चला लेते हैं नीचे से ताकि हमारा मसाला लगे नहीं बिल्कुल भी। अब इसमें डाल देंगे हरी मिर्च, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम बढ़ती कर सकते हैं। इसको ही मिला लेंगे। सफ़ेद मिर्च भी काफ़ी तीखी होती है तो आप उसी हिसाब से हरी मिर्च शामिल कीजिएगा इसमें। आधा चम्मच इसमें मैं लेमन का जूस डाल रही हूँ, आधा टेबल स्पून, थोड़ी सी प्याज की खटा मिठास को कम करने के लिए। साथ में डाल रही हूँ यहाँ पे सूखी कसूरी मेथी, इसको हाथों में के बीच में क्रश करके इसको डालेंगे, इससे फ्लेवर बहुत इन्हांस हो जाता है। तो इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ में डलेगी दो टेबलस्पून फ्रेश क्रीम, आप मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही मज़े का और फ्लेवरफुल ये कोरमा बनता है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपने अगर ये बनाया तो आपको ये कैसा लगा। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और इसको हम कवर करके इसको दम पे पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। तो ये पाँच मिनट बाद देखिए ऑयल भी सरफेस पे आ गया है, कोरमा हमारा पूरा रेडी है। तो बस इसको पाँच मिनट के लिए फिर से ढकेंगे और इसके बाद इसको डिश आउट करते हैं। तो ये लीजिए, बहुत ही मज़ेदार chickenwhitekorma बनके तैयार है। बिल्कुल जैसे हम बाज़ारों में, रेस्टोरेंट्स में और शादियों में खाते हैं, दावतों में, ये बिल्कुल वैसे ही बनता है। रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा। तो आपको ये मेरी वीडियो रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँचें। टिल then बनाते रहिए zaika mazedaar.